नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो मित्रों, हम बात करेंगे आपके अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण राशिफल की, यानी कि दिनांक 8 सितंबर 2022 का दिन कैसा रहेगा आप लोगों के लिए। सर्वप्रथम बात करें पंचांग की, तो 8 सितंबर को गुरुवार का वार है, साथ में भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि है। और मित्रों, आप सभी को बता दें कि श्रवण नक्षत्र है और अतिगंड और सुकर्मा योग का निर्माण हो रहा है। वहीं सूर्य की स्थिति सिंह राशि पर रहेगी, तो दूसरी ओर चंद्रमा जो है मित्रों, वह मकर राशि के उपरांत कुंभ राशि में संचार करेगा। तो ऐसे में समस्त ग्रहों की चाल का अगले 24 घंटों में आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा मित्रों, कौन सी घटनाएं आपके जीवन में घटेगी जो आपके जीवन पर प्रतिकूल प्रभाव डालेगी, कौन सी सावधानियां आपको बरतना पड़ेगी और कौन सी चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ेगा, इस वीडियो में हम आपको यही सारी जानकारी देने वाले हैं। तो मित्रों, हमारी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा। वीडियो में बताई गई एक एक बात को बड़े ही ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि हमारे गुरुजी ने बड़ी ही मेहनत से आप सभी के लिए इस विशेष राशिफल का निर्माण किया है। तो हमारी इस मेहनत के बदले आपसे सिर्फ छोटी सी विनती है कि वीडियो के बीच में हम बहुत सी बातों पर चर्चा करेंगे, तो अंत तक बने रहिएगा। सबसे पहले तो आप सभी इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में गुरुजी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। गुरुदेव आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे, उनका आशीर्वाद सदैव आप पर बना रहेगा। तो चलिए मित्रों, अब वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरुजी के एक छोटे से अनमोल विचार से। तो हमारे गुरुजी कहते हैं कि ईश्वर ने यदि आपको किसी से अच्छी जिंदगी दी है तो वह दूसरों को नीचा दिखाने के लिए नहीं, अपितु उन्हें भी अपनी ही तरफ उठाने के लिए दी है। मित्रों, अपने जीवन में हमेशा ध्यान रखिएगा कि यदि परमात्मा ने आपको एक अच्छा जीवन दिया है और आपके नीचे भी कुछ लोग हैं, तो आप हमेशा उनका अच्छा और भला करने में ही अपने इस जीवन का उपयोग करें। क्योंकि यदि अगर आप में अहंकार आ गया और उन लोगों को आपने नीचा ही समझ लिया तो भगवान को समय बदलते बिल्कुल भी देर नहीं लगेगी। तो गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। मित्रों, गुरुजी का यह ज्ञान अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो चलिए अब बात करते हैं आपके अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण राशिफल की। मित्रों, सोच विचार करके निर्णय लेने की आवश्यकता होगी।
क्योंकि कभी-कभी आप बिना सोच विचार किए निर्णय ले लेते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी सारी समस्याओं का सामना आपको करना पड़ता है। जीवन से संबंधित कई सारी बातों का अवलोकन आपके द्वारा किया जा सकता है। कुछ बातें सकारात्मक होगी, कुछ बातें नकारात्मक होगी। तो मित्रों, जिसके कारण आप अपने लक्ष्य के प्रति और उससे जुड़ी भावनाओं के प्रति स्पष्टता महसूस करने में कामयाब रहेंगे। जीवन में किन बातों को स्थायी रूप से रखना है और किन बातों को निकाल देना है, इस बारे में भी सोच विचार करने के कारण थोड़ी तकलीफ आपको महसूस होगी। क्योंकि मित्रों, ध्यान रखिएगा कि यह जीवन स्थायी नहीं है। जीवन में कुछ न कुछ आता रहता है, जाता रहता है, चलता रहता है, रुकता रहता है, लेकिन आप भावनात्मक स्वरूप से खुद को समय के अंत तक बेहतरीन पाएंगे। मित्रों, जो बात आपके मन के अनुसार नहीं हो रही है, बहुत सोच विचार कर लिया, बहुत भागा दौड़ी कर ली, लेकिन फिर भी आपके पक्ष में अगर वह बात नहीं आ रही है तो स्वयं को सुखी रखने के लिए मित्रों आपको उस बात को भूल जाना है। जो बात आपके मन के अनुसार नहीं हो रही है उनके बारे में दुखी ना हो और मित्रों प्राप्त हुए मौके पर काम करना शुरू करें। लोगों के साथ बढ़ता हुआ मेल जोल और पारिवारिक जीवन से अधिक सामाजिक जीवन को महत्व देना पार्टनर को नाराज बना सकता है और एसिडिटी की समस्या थोड़ी बहुत तकलीफदायक साबित होगी। तो आपको बता दें मित्रों कि जिन लोगों के कारण आपको दुख और परेशानी उठानी पड़ी थी, ऐसे लोगों के बारे में आप अधिक सोच विचार करके खुद को तकलीफ दे सकते हैं। फिलहाल किसी भी व्यक्ति द्वारा आपको पूरी तरह से सहयोग प्राप्त होना मित्रों कठिन लगेगा। हर कोई व्यक्ति अपने अपने जीवन में व्यस्त रहेगा, लेकिन आप अपेक्षा रखते हैं तो मित्रों आपको बता दें कि अपेक्षा के अनुसार आपको सहयोग तो मिल जाएगा। इसलिए खुद के ही मार्गदर्शक और प्रेरणा स्थान आपको बनना होगा। जितना अधिक आप अपने जीवन से संबंधित बातों पर फोकस बनाकर रखेंगे, उतनी अधिक स्पष्ट स्वरूप से बातें आपको समझ आएगी। मित्रों, काम से जुड़े हुए टारगेट को पूरा करने के लिए आपको उचित सहयोग प्राप्त हो रहा है और इसका अधिक से अधिक फायदा उठाकर अपने काम को पूर्ण करने की कोशिश करें। पार्टनर को आपसे कुछ अपेक्षाएं हो सकती है जिसे वह खुलकर नहीं बोल पाएंगे, लेकिन आप उन बातों को आसानी से समझ सकेंगे। मित्रों, पार्टनर आपसे कुछ कहना चाह रहा है लेकिन वह खुलकर आपसे बात नहीं कर पा रहा है। आप दोनों के बीच में इस वजह से छोटी मोटी नोकझोंक होगी, दोनों मस्ती मजाक में समय व्यतीत करेंगे। साथ ही मित्रों, पार्टनर के स्वास्थ्य का आपको विशेष ध्यान रखना है। पेट में बढ़ती जलन और गैस की तकलीफ को दूर करने के लिए आयुर्वेद सबसे बढ़िया और उपयुक्त रहेगा। मित्रों, आप जितना आयुर्वेदिक चीज़ों का सेवन करेंगे उतना ही बीमारियों से दूर रहेंगे। और आपको बता दें कि जीवन में घट रही घटनाएं इतनी कठिन नहीं हैं जितना कि आप समझ रहे हैं।
जो घटनाएं घट रही है वह थोड़े समय के लिए है। केवल मानसिक रूप से कमजोर होने के कारण हर एक बात को आपको अपने नियंत्रण से बाहर नजर आएगी। मित्रों, खुद की सेहत और मानसिक बातों में संतुलन बनाए रखने के लिए जानकारी व्यक्ति के मार्गदर्शन और थेरेपी को आपको आवश्यकता पड़। आपको कई सारे निमंत्रण मिलेंगे कहीं पर जाने के। मित्रों, आप धार्मिक गतिविधियों में जाना ज़्यादा पसंद करेंगे क्योंकि वहाँ पर आपके मन को शांति मिलती है और एक अलग ही तरह का अनुभव और आनंद आपको मिलता है। लव मेट को कोई उपहार दे सकते हैं, लेकिन उपहार के लिए मित्रों आपको पैसा खर्च करना पड़ेगा। लेकिन एक सलाह आपको दी जाती है कि अपनी ज़रूरत से ज़्यादा, अपनी क्षमता से ज़्यादा पैसा खर्च बिल्कुल ना करें, वरना आगे चलकर आपके लिए मुश्किलें बढ़ सकती हैं। रिश्तों में नयापन लाना है तो आप उपहार दें, प्रेम से रहें, मिलजुल कर रहें। अपनी फेवरेट कलर की शर्ट पहनकर अगर आप अपने पार्टनर के सामने जाएंगे तो मित्रों आपका पार्टनर आपके मन में अलग ही तरह की एक प्यार भरा रोमांस भर देगा और नई तरक्कियों की ऊंचाई को, ज़िंदगी को पा लेना आपके लिए थोड़ा सा कठिन होगा, क्योंकि इस वक्त आपकी मेहनत में थोड़ी सी कमी आ रही है। शुभ कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी। आप जिस भी शुभ कार्य में जाएंगे वहाँ पर आपके लिए सब शुभ ही शुभ होगा। आप चाहें तो नया पद ग्रहण कर सकते हैं जो घर में खुशहालियाँ लाएगा, लेकिन आपको नए पद का अवसर भी मिलेगा मित्रों, और खुशी का माहौल पूरे जीवन रहेगा। जीवन साथी से तालमेल अच्छा बनेगा और बच्चों के साथ भी समय बीतेगा, जिससे आपका बचपना भी आप याद करेंगे। साथ ही मित्रों, आपको एक सावधानी बता रहे हैं, बड़े ही ध्यान से सुनिएगा कि सीढ़ियाँ चढ़ते वक्त दमे के मरीजों को सावधान रहना चाहिए। यदि हमारे जो भी जातक दमे के मरीज हैं तो आपको बता दें कि जल्दबाजी में सीढ़ियाँ चढ़ने की कोशिश ना करें, नहीं तो सांस से जुड़ी तकलीफ का सामना करना पड़ सकता है। आहिस्ता आहिस्ता लंबी सांस लेने और छोड़ने की कोशिश करें और ध्यान रखिए कि ऐसे कोई भी कार्य ना करें जिससे आपकी सांस फूले या कहीं भी ऐसी भागा दौड़ी ना करें। मित्रों, नया आर्थिक करार अंतिम रूप लेगा और धन आपकी तरफ आएगा, यानी कि पैसों का पलड़ा पलटेगा और सारी तरफ से, चारों तरफ से पैसा आपकी ओर आएगा। आपका जो खाली समय आपको मिलने वाला है उसका भरपूर लाभ लें और अपने परिवार के साथ कुछ प्यार भरे पल गुजारें। मित्रों, यदि आपको समय मिलता है तो आप अपने परिवार के साथ, अपने पार्टनर के साथ और अपने बच्चों के साथ समय बिताएं। मित्रों, उसका भरपूर लाभ लें।
और लंबा दौर जो काफ़ी समय से आपको दबे हुए था वह खत्म हो चुका है। एक लंबा दौर था जो आपके ऊपर तनाव बनकर मंडरा रहा था, क्योंकि कोई आपके खिलाफ खड़ा हो सकता है और जल्दी ही आपको आपका जीवन साथी भी मिलने वाला है। विवाह इच्छुक जातकों के लिए एक विशेष रिश्ता होगा और दिल के साथी का कार्यस्थल में ही मिल जाएगा। रिश्ता पक्का हो सकता है। आप असंयमी हो रहे हैं, अपने भावनाओं पर कंट्रोल रखें और सोशल मीडिया पर फोटो से ध्यान से अपलोड करें। गलत स्टेटस प्रेम में गलत फहमियाँ पैदा कर सकता है। तो मित्रों, वीडियो की समाप्ति अब यहीं पर होती है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में गुरुजी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। और दैनिक राशि फल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी मित्रों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी जुड़ जाइएगा। वह जो स्क्रीन पर आपको लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा, वह पास में वह घंटी भी अवश्य ही दबा दीजिए।